चलिए आज हम बनाएंगे अंकुरित चना और सोयाबीन की सब्जी। खाने में बहुत टेस्टी होती है और आप इसका सैलेड के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसे गुड़ के साथ खाइए, बहुत ही हाई प्रोटीन होता है, हीमोग्लोबिन से भरपूर होता है, सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। बच्चों को इस तरह से अंकुरित चना ज़रूर से खाने की आदत दीजिए दीजिए। यहाँ पे हमने तीन दिन से अंकुरित चना ले लिया है। तीन दिन मैंने इसे अंकुरात के रखा था और इसे अच्छी तरह से धो लिया, वॉश कर लिया है। इसे तीन से चार पानी बढ़िया से धो लेने के बाद आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया अंकुरा हुआ है। अब हम इसमें डाल देंगे नमक, लाल मिर्च का पाउडर, तेज़पत्ता, आधे इंच दालचीनी और एक बड़ा प्याज छोटे चॉप किए हुए हैं। कुकर में हमने अंकुरित चना डाल दिया है। यहाँ पे हमने बाकी जो मसाले अभी आपको दिखाए हैं, तेज़पत्ता है, दालचीनी है और नमक, हल्दी, प्याज को हम ऐड कर देंगे कुकर में। और इसे सिर्फ ज़्यादा नहीं, दो से तीन सीटी ही, तीन विसल ही लगाएंगे, क्योंकि ज़्यादा गला देने से क्या होगा कि जो अंकुरा हुआ है ना वो चना से अलग हो जाएगा, जो दिखने में अच्छा नहीं लगेगा। ये एज it is ही रहे तब बहुत ही अच्छा दिखता है और खाने में भी मज़ा आता है। तो हमने सारी चीज़ों को कुकर के अंदर डाल दिया है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ले लिया है सोयाबीन और सोयाबीन को हम अच्छी तरह से धो लेंगे। एक दो पानी धो लेने के बाद इसे हम सोक करके रख देंगे। इसे फुला देना है पानी में थोड़ी देर के लिए। जब तक कुकर में सीटी देगा तब तक हमारा सोयाबीन पानी में इस तरह से भिगा के हमें रख देना है। ये देखिए तीन सीटी के बाद कितना बढ़िया चना हमारा एकदम 80% जैसा पक गया है। वैसे चना पूरी तरह से पक गया है, लेकिन हमने इतना इसे नहीं पकाया है कि इसकी जो पूंछ है ना अंकुरित, वो इससे अलग हो जाए। यहाँ पे हमने कुकिंग ऑयल ले लिया है। यहाँ पे मैंने सरसों तेल का इस्तेमाल किया है। मैं इसे बिहारी स्टाइल में बना रही हूँ, इसलिए मैं यहाँ पे कुकिंग ऑयल में सरसों तेल का यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी तेल जो भी खाते हैं आप उसका यूज़ कर लीजिए। हरी मिर्च मैंने थोड़ी सी तल के निकाल ली है ताकि ये ना बहुत अच्छा लगता है इस तरह की सब्जी में, जब हम बाद में खाना खाने बैठेंगे तो अच्छा लगता है। अब देखिए यहाँ पे हमने एक प्याज कुकर में डाल दिया था छोटे चॉप करके। यहाँ पे लंबे लंबे टुकड़ों में मैंने एक बड़ा प्याज कट कर लिया है और हमने तेल में डाल दिया था ज़ीरा, और ज़ीरा यहाँ पे अच्छी तरह से ये देखिए चटक जाने के बाद जो मैंने प्याज कट करके रखा था उसको भी अब हमने तेल के अंदर डाल दिया है। इसे अच्छी तरह से ना हमारे बिहारी स्टाइल में बोलते हैं थूर थूर कर पकाना है, यानी इसे दबा दबा करके हमें पकाना है। और इसके लिए ना आप जो भी स्पैचुला का यूज़ करेंगे ना वो एकदम इस तरह से होना चाहिए कि उसकी धार भी हो, ताकि वो एकदम अच्छी तरह से पेस्ट यहीं ऑयल में ही बन जाए। टमाटर भी मैंने यहाँ पे एक बड़ा टमाटर लिया था और उसे लंबे टुकड़ों में काट लिया है और अब प्याज के साथ ऐड कर दिया। यहाँ पे एक बड़ा वाला लहसुन मैंने लिया था, उनकी कलियाँ छील ली थी और अदरक मैंने ले लिया था एक इंच के करीब, और अदरक का जो छिलका होता है उसे हमने हटा लिया था। आप धो, अगर अच्छे से धुला हुआ अदरक है तो आप ले सकते हैं, उसके पील्स के साथ कोई दिक्कत नहीं है। और इसे मैंने एकदम बढ़िया फाइन कूट लिया है, आप चाहो तो पेस्ट का यूज़ कर सकते हैं।
अब हम इसे ना एकदम दबा दबा करके, दबा दबा करके तेल में ना इसका एक बढ़िया पेस्ट जैसा रेडी कर देंगे। और यही है बिहार के सब्जी की खासियत। या तो वहाँ पे मसाला पीस करके डाला जाता है और या तो फिर अगर आप इस तरह से कट करके डालते हो ना तो इसे दबा दबा करके ये कढ़ाई में ही पूरा पेस्ट इसका बना दिया जाता है। और जो इसका टेस्ट आता है सब्जी का कि मैं आपको बता नहीं सकती। आप जब इस तरह से बनाएंगे ना तब आपको मालूम पड़ेगा। और ये चना, अंकुरित चना और सोयाबीन की सब्जी इतनी बढ़िया लगती है कि इसका टेस्ट आपको हमेशा हमेशा याद रहेगा। चलिए इसे देखिए दबाते हुए हमने किस तरह से बढ़िया एकदम पेस्ट के जैसा रेडी कर लिया है। इसमें थोड़ा सा मैंने नमक डाला था, थोड़ा नमक हमने कुकर में डाल दिया था 90% और 10% हमने यहाँ पे नमक का यूज़ किया है। थोड़ा सा अब हम हल्दी डाल देंगे। इससे क्या होगा कि हमारा जो मसाला है जल्दी से पक जाएगा। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ किया है क्योंकि तीखी वाली थोड़ी सी लाल मिर्च मैंने कुकर में डाली थी। यहाँ पे टू एंड हाफ टेबल स्पून हमने धनिया पाउडर डालना है, सिर्फ और सिर्फ धनिया पाउडर। इसके अलावा मैं कोई भी मसाला यहाँ पे यूज़ नहीं करूँगी। इसका जो एक फ्लेवर, जो एक टेस्ट आएगा ना, वो लहसुन, अदरक और प्याज वाला जो आएगा। और इस तरह से जब देखो आप किस तरह से मैंने प्याज कट करके डाला था, टमाटर भी बड़े-बड़े चॉप थे, बट मैंने पूरा इसे एकदम मसल मसल के किस तरह से पकाया है, भूना है। और ये जो इसकी भुनाई होती है ना, इसी में इसका सारा टेस्ट होता है। इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। तो बस यही बेसिक मसाले, देसी मसाले हमारे इस सब्जी में रहेंगे। बाकी ऊपर से हमें कोई भी मसाला ऐड नहीं करना है। जो चना हमने अंकुरा हुआ उबाल के रखा था उसे भी अब हमने डाल दिया है। अब सोयाबीन जो मैंने सॉफ्ट करके रखा था, करीब आधे घंटे मैंने इसे फुला के पानी में रखा था। देन सॉफ्ट, अ, इसे जो सोयाबीन है इसे अपने हथेलियों में लेंगे, मुट्ठी को दबा दबा करके, और इसका पूरा पानी हमें निकाल देना है इस तरह से। आप चाहें तो 10 से 15 मिनट सोयाबीन आप बॉईल कर सकते हैं, उसके बाद उसके पानी को निचोड़ करके आप डाल सकते हो, बट मैंने यहाँ पे फुला दिया है। बाकी इस सोयाबीन के पानी को हम सब्जी में नहीं डालेंगे क्योंकि ये थोड़ी सी कड़वी जैसी होती है। तो बस सोयाबीन डाल दिया हमने चना में। मुझे ये चना की जो सब्जी है ना, ये इसी तरह से थोड़ी सी मतलब कि ग्रेवी एकदम गाढ़ी गाढ़ी सी रखनी है, बहुत ज़्यादा ये करी वाली नहीं करनी है। वैसे भी सोयाबीन ने ढेर सारा जो इसका करी है वो एब्जॉर्ब किया हुआ है, तो आप इसे आराम से रोटी, पराठे, राइस के साथ खा सकते हैं। ढेर सारा रस्सा जो होता है ना करी, वो सोयाबीन में से निकलने ही वाला है। यहाँ पे मैंने चना को थोड़ा सा दबा लेना है ताकि इसका ग्रेवी ना एकदम गाढ़ा गाढ़ा सा हो जाए। अगर आपको नीड हो और वाटर का तो आप ज़रूर से ऐड करें।
यहाँ पे मुझे ज़रूरत नहीं है तो मैं इसे ऐसे ही रखूँगी। अगर आगे ये लगता है कि थोड़ा सा ड्राई हुआ है तो मैं हाफ कप वाटर इसमें ऐड कर दूँगी। अब देखिए हमारा यहाँ पे सब्जी बन करके रेडी हो गया है। दिख रहा है ना लाजवाब, ज़रूर सही से ट्राई करिएगा, आपके बच्चे बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे, आपके पूरे फैमिली मेम्बर्स इसे पसंद करेंगे। एक तो ये बहुत ज़्यादा हेल्दी है। यहाँ पे हमारे पराठे रेडी हो गए हैं, चलिए प्लेटिंग करते हैं। और यहाँ पे मैंने प्लेट में ले लिया है पराठा, थोड़ी सी ले ली है राइस। और ये वाली सब्जी ना हर किसी मतलब पूरी के साथ खा लो तो भी बहुत बेस्ट लगता है, पराठे के साथ भी अच्छा लगता है, रोटी के साथ, राइस के साथ, सबके साथ बड़ा मज़ा आता है खाने में। एकदम बढ़िया ग्रीन फ्रेश कोरिएंडर हमने यहाँ पे चॉप किया और उसे डाल दिया है। ताज़े ताज़े हरे धनिए इसके अंदर ना गजब टेस्ट को बढ़ा देते हैं, बहुत ही अच्छी खुशबू के साथ। अब ये हमारी थाली यहाँ पे रेडी हो गई है और जो इसमें से गर्मा गर्म ये देखो किस तरह से धुआं निकल रहा है, इतना अच्छी अच्छा लग रहा है दिखने में, साथ ही टेस्टी है, खुशबू है। और ये इसकी पूंछ एज इट इज़ ही है। सबसे बड़ी बात ये कि ये टूटी नहीं है। बस इस तरह से हमें ख्याल रखना है कि हमारी जो अंकुरित चना है वो एज इट इज़ रहे, ताकि हम जब हमारे घर पे गेस्ट आए तो हम उन्हें इस तरह से बना करके खिलाएं, उन्हें भी बहुत मज़ा आएगा और घर में भी आप जिसे भी खिलाएंगे उनको अच्छा लगेगा। अगर आपको ये सोयाबीन और देसी चना की सब्जी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसके लिए एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे आप पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बेल बटन को टच करना प्लीज़ ना भूलें। बेल, बेल बटन को हिट करने से मेरी आने वाली नेक्स्ट वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप सब तक मिलती रहेंगी। कमेंट करके बताइएगा मुझे कि आपको सब्जी कैसी लगी है ये बिहारी स्टाइल। और फिर से मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। वीडियो को पूरा पूरा देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, take care, bye bye.